ठीक है तो तुम अगर साथ साथ लिख रहे हो तो बहुत अच्छा है, अगर कुछ मिस भी हो जाए तो घबराना मत। तो आज का अपना टॉपिक है एक्सेलरेशन। लेकिन पहले एक्सेलरेशन पे जाने की तरफ पहले कुछ Basics हम पढ़ते हैं। तो देखो कुछ Basics हैं अब जो तुम्हें सीखना है, तो वो Basics है क्या? देखो अगर मान लो कि अगर कोई पार्टिकल इधर की तरफ जाता है तो उसकी वेलोसिटी आपको लेनी है पॉजिटिव। मान लो अगर कोई पार्टिकल है वो इस डायरेक्शन में जाता है तो उसकी वेलोसिटी आपको क्या लेनी है पॉजिटिव, मतलब अगर मान लो वो ईस्ट में जा रहा है तो पॉजिटिव। लेकिन यही मान लो कोई पार्टिकल पीछे की तरफ जा रहा है, मान लो सपोज करो कोई पार्टिकल पीछे की तरफ जा रहा है, मान लो आपका पार्टिकल जा रहा है वेस्ट की तरफ, तो आपको उसकी वेलोसिटी क्या लेनी है नेगेटिव। तो अगर आपके पार्टिकल की वेलोसिटी मान लो इधर की तरफ है तो आपको पॉजिटिव लेनी है, पीछे की तरफ है तो आपको वेलोसिटी क्या लेनी है नेगेटिव लेनी है, है ना। जैसे मान लो कि मैं तुम्हें बोलूं कि एक बंदा है, मान लो वो इधर की तरफ जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, तो आपको पता, आपको लिखना है कि उसकी वेलोसिटी कितनी है। मान लो ये बंदा ए है, तो आप क्या लिखोगे, velocity of A is plus ten metre per second. तो याद रखना अगर आपकी वेलोसिटी ईस्ट की तरफ है तो आपको पॉजिटिव लेनी है। उसी तरीके से मान लो कोई बंदा है, मान लो वो इधर की तरफ जा रहा है, कहाँ पे, मान लो पीछे की तरफ जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, और मान लो ये बंदा है बी, तो इसकी वेलोसिटी आपको कितनी लेनी है minus twenty metre per second. आया तुम्हें समझ में? तो जो इधर की तरफ है वो पॉजिटिव, जो पीछे की तरफ है वो नेगेटिव, है ना। किसी को इसमें कोई डाउट है तो आप अनम्यूट करके पूछ सकते हो यार, कोई भी डाउट है किसी को इसमें तो पूछो। तो अगर आपकी वेलोसिटी इधर की तरफ है तो आपको पॉजिटिव लेनी है, और पीछे की तरफ है तो आपको क्या लेनी है, नेगेटिव लेनी है। उसी तरीके से तुम्हें यह भी याद रखना है कि अगर मान लो कि आपकी वेलोसिटी ऊपर की तरफ है, मतलब नॉर्थ की तरफ, तो आपको पॉजिटिव लेनी है, और मान लो नीचे की तरफ है, साउथ की तरफ, तो आपको नेगेटिव लेनी है। तो ऊपर की तरफ पॉजिटिव, नीचे की तरफ नेगेटिव। मान लो कि कोई बंदा है वो ऊपर की तरफ जा रहा है टेन मीटर पर सेकेंड से, मान लो ये ए बंदा है, तो इसकी वेलोसिटी आप कितनी लोगे, प्लस टेन। लेकिन मान लो कोई बंदा है और मान लो वो बंदा नीचे की तरफ जा रहा है, मान लो वो जा रहा है थर्टी मीटर पर सेकेंड से, और मान लो ये बंदा है बी, तो इसकी वेलोसिटी आप कितनी लोगे, minus thirty metre per second. आया तुम्हें समझ में? तो याद रखना ऊपर की तरफ पॉजिटिव, नीचे की तरफ नेगेटिव, आगे की तरफ पॉजिटिव, पीछे की तरफ नेगेटिव, ये तुम्हें याद रखना है। तो किसी को इस साइन कन्वेंशन में कोई भी डाउट है तो तुम आप पूछ सकते हो यार, कोई भी डाउट है किसी को तो पूछ लो। तो इधर की तरफ पॉजिटिव, पीछे की तरफ नेगेटिव, ऊपर की तरफ पॉजिटिव, नीचे की तरफ नेगेटिव, ठीक है। तो एक क्वेश्चन का आंसर तुम्हें करना है, तो क्वेश्चन है ये, सपोज करो कि ये एक बंदा है, मान लो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ये जा रहा है मान लो फाइव मीटर पर सेकेंड से, और मान लो कि ये एक बंदा है, मान लो ये इधर की तरफ जा रहा है फाइव मीटर पर सेकेंड से, और मान लो ये है बी, तो आपको बताना है वेलोसिटी ऑफ ए कितना होगा, आपको बताना है वेलोसिटी ऑफ बी कितना होगा। सोचो क्या होगा। तुम्हें तुम्हें आंसर पता है तो तुम चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हो, तुम सब एक साथ बोलोगे तो खिचड़ी बन जाएगी अभी। लिखो अपनी कॉपी में क्वेश्चन लिखो और सॉल्व करो इसको, क्या आएगा इसका आंसर।
सर क्वेश्चन रिपीट करो ना।
देख क्वेश्चन ये है कि ये एक बंदा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है पांच मीटर पर सेकंड से, ये एक बंदा है, ये पीछे की तरफ जा रहा है पांच मीटर पर सेकंड से, तो आपको बताना है कि ए की वेलोसिटी कितनी होगी और बी की वेलोसिटी कितनी होगी। कितना आ रहा है आंसर? देखो तो इसका आंसर कितना आएगा, ध्यान से सुनो। ए ऊपर जा रहा है तो इसकी वेलोसिटी आपको लेनी है plus five metre per second, और आपका बी पीछे की तरफ जा रहा है तो इसकी आपको लेनी है minus five metre per second. Correct है? कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो यार। देखो तुम्हें डाउट है तो तुम्हें पूछना पड़ेगा कि सर इसमें डाउट आ रहा है।
सर
हाँ पूछो।
सर वापस समझाओ ना सर, नेट प्रॉब्लम हो रहा था।
हाँ मुझे पता है, मैं एक बार तुम्हें वापस रिवीजन दे रहा हूं, अब तुम सब ध्यान से सुनना। तो आज का अपना टॉपिक है एक्सेलरेशन, लेकिन एक्सेलरेशन पढ़ने से पहले तुम सबको वेलोसिटी की डायरेक्शन निकालना आनी चाहिए। तो तुम सब एक चीज ध्यान से सुनना, अगर कोई पार्टिकल इधर जाता है, मान लो ईस्ट की तरफ, या मान लो कोई पार्टिकल ऊपर जाता है, मान लो नॉर्थ की तरफ, तो आपको इन दोनों केस में उसकी वेलोसिटी क्या लेनी है, पॉजिटिव। मतलब वेलोसिटी के आगे आपको क्या लगाना है, प्लस।
लेकिन अगर मान लो कोई पार्टिकल इधर जाता है वेस्ट की तरफ, या मान लो कोई पार्टिकल नीचे जाता है साउथ की तरफ, तो इन दोनों केस में आपको उसकी वेलोसिटी क्या लेनी है, नेगेटिव। जैसे मान लो कि मैं तुम्हें बोलूं कि एक बंदा है, मान लो वो ऊपर की तरफ जा रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकंड से, तो बताओ उसकी वेलोसिटी आप क्या लिखोगे? तो आप लिखोगे इसकी वेलोसिटी कितनी है, प्लस ट्वेंटी, क्योंकि ये कहाँ जा रहा है, नॉर्थ की तरफ। मैं बोलूं कि एक बंदा है, ध्यान से देखना, मैं बोलूं कि एक बंदा इधर की तरफ जा रहा है मान लो दस मीटर पर सेकंड से, तो इसकी वेलोसिटी आप कितनी लिखोगे, माइनस टेन, क्योंकि ध्यान से देखो ये एरो का है उधर की तरफ, तो अगर एरो उधर की तरफ है तो नेगेटिव, एरो नीचे की तरफ है तो नेगेटिव, एरो इधर की तरफ है तो पॉजिटिव, एरो ऊपर की तरफ है तो भी क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। आया समझ में? किसी को अब इस कंसेप्ट में कोई डाउट है तो पूछ सकते हो मुझसे यार, ठीक है। तो मान लो तुम्हारे एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन है ये, किसी को इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। मितांश कोई डाउट है, चयन कोई डाउट है तो पूछो, और कोई डाउट नहीं है तो ये क्वेश्चन अब तुम्हें सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन लिखो अपनी कॉपी में, A person is traveling in, a person is traveling in east direction, in east direction with 20 meter per second, ठीक है।
No sir.
आफ्टर फ्यू सेकेंड्स, मतलब कुछ देर के बाद, after few seconds comma the same person, मतलब वही बंदा, the same person is travelling in west direction, कहां जा रहा है अब वेस्ट की तरफ, in west direction with 20 metre per second. Find initial velocity. Initial velocity का मतलब है कि उसकी शुरू में क्या वेलोसिटी है एंड फाइनल वेलोसिटी, फाइनल मतलब बाद में क्या वेलोसिटी है। तो अब से तुम एक चीज याद रखना, क्या तुम्हें याद रखना है कि शुरू में जो वेलोसिटी होती है ना, शुरू में मतलब मैं बोलता हूं कि शुरू में क्या वेलोसिटी है, तो इनिशियल वेलोसिटी को आप यू से डिनोट करोगे, फाइनल वेलोसिटी को आप वी से डिनोट करोगे। फाइनल मतलब बाद में क्या है, इनिशियल मतलब पहले क्या है। तो देखो इस क्वेश्चन को करते कैसे है, अब तुम सब इस क्वेश्चन को समझना। तो अब पर्सन मतलब कोई आदमी है, is travelling in east direction, तो मान लो कोई बंदा है और बेचारा वो ईस्ट में जा रहा है, किससे जा रहा है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, किससे जा रहा है, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन खत्म हो गया। अब क्या बोल रहा है, आफ्टर फ्यू सेकेंड्स, तो कुछ पलों बाद, थोड़ी देर के बाद, सेम पर्सन मतलब वही बंदा is travelling in west direction, मतलब अब कहाँ जा रहा है, अब वो पीछे की तरफ जा रहा है विद ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से। अभी भी उसकी वेलोसिटी की वैल्यू कितनी है, बीस मीटर पर सेकेंड ही, लेकिन अब वो पीछे जा रहा है। आपको बताना है कि इसकी शुरू में क्या वेलोसिटी है और आपको बताना है कि उसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी है। तो देखो शुरू में मतलब यू, यू मतलब पहले कितनी है, तो ये अपन क्या लिख सकते हैं, प्लस ट्वेंटी लिख सकते हैं, कोई डाउट तो नहीं है, क्योंकि ये डायरेक्शन क्या होती है, पॉजिटिव। और मैं पूछूं कि फाइनल मतलब बाद में कितनी है, तो वी अपन क्या लिख सकते हैं, माइनस ट्वेंटी लिख सकते हैं, क्योंकि बाद में वो कहाँ जा रहा है, पीछे की तरफ।
आया तुम्हें समझ में कि नहीं समझ में आया? इस क्वेश्चन का आंसर मैंने कैसे लिखा? डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो। डाउट है तो पूछो कि तुम्हें समझ में आ गया। ये इसका आंसर है। क्लियर हो गया सबको?
सर इसके बाद वो sir u minus v upon t का फॉर्मूला नहीं लगाना है।
अरे अरे रुक रुक रुक, उस पे उस पे गए नहीं है, क्योंकि तुम में से कितने ही लोग शायद सैटरडे को नहीं आए थे, तो इसलिए मैं टॉपिक वापस पढ़ा रहा हूँ, है ना। मैं उस पर भी आ जाऊँगा इस क्लास के एंड तक, है ना। इसमें कोई डाउट है तो पूछो। Okay, I Hope so कि तुम्हें कोई डाउट है नहीं।
No sir.
तो अगला क्वेश्चन अब तुम्हारे लिए ये है। तो क्वेश्चन है ये, क्या हो गया?
पकड़ हुआ है। सर आपका नेट बढ़िया पकड़ता है, दूसरे टीचर्स का तो पकड़ता ही नहीं है।
अरे तू पढ़ाई पे ध्यान दे भाई। अब क्वेश्चन लिखो। A person, a person, a person throws a ball up in the air, up in the air with 20 meter per second. तो एक बंदा है, वो एक किसी गेंद को ऊपर की तरफ फेंकता है 20 मीटर पर सेकेंड से। किससे? 20 मीटर पर सेकेंड से। फ्यू सेकेंड्स लेटर, और थोड़ी देर के बाद, few seconds later the ball returns back, वापस आपकी बॉल ऊपर जाकर जाती है, returns back with 20 metre पर सेकेंड। तो मतलब हुआ क्या होगा, ये बॉल गई होगी, गई होगी, गई होगी, गई होगी, ऐसा घूम के वापस आई होगी। तो थोड़ी देर के बाद वो वापस आ जाती है किससे? 20 मीटर पर सेकेंड से। तो आपको बताना है find u and v। U का मतलब है इनिशियल वेलोसिटी, मतलब आपको बताना है जब, जब फेंकी थी तब उसकी वेलोसिटी क्या थी। वी का मतलब है फाइनल वेलोसिटी, आपकी बॉल जब लौट के आ गई तब उसकी वेलोसिटी क्या थी। मतलब जब आपने फेंकी थी तो उसको यू बोलेंगे, जब बॉल वापस लौट के आ गई तो उसको वी बोलेंगे। तो आपको बताना है कि यू कितना होगा, आपको बताना है वी कितना होगा। सोचो, कोई बोलेगा नहीं, आंसर आया तो आप चैट बॉक्स में टाइप कर दो, है ना। और नहीं तो मैं जब बताऊँगा तो तुम चेक कर लेना तुम्हारा सही कि गलत है ना, फिर अपन डिस्कस कर लेंगे। लिखो अपनी कॉपी में क्वेश्चन और ट्राई करो क्या आएगा इसका आंसर। देखो ये जो क्वेश्चंस मैं तुम्हें करा रहा हूँ इससे तुम्हारे नेक्स्ट के 3 चैप्टर कवर हो रहे हैं। तो ये जो कंसेप्ट हम पढ़ रहे हैं खाली इसी चैप्टर का नहीं है, नेक्स्ट 3 चैप्टर्स के कंसेप्ट हैं पूरे, तो इनको अच्छे से समझियो तुम लोग। तो क्या क्वेश्चन है देखो, a person throws a ball up in the air, तो गेंद हवा में फेंकी 20 मीटर प्रति सेकंड से ऊपर गई, वो गई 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 घूम के वापस आ गई। किससे आ रही है? 20 से ही आ रही है। फ्यू सेकंड्स लेकर, मतलब कुछ चंद पलों के बाद, the ball returns back with 20 metre per second, आपकी जो गेंद है वो वापस लौट के आ गई। किससे आई? 20 से। आपको बताना है कि यू कितना है और वी कितना है।
सोचो क्या होगा इसका आंसर। और साइन कन्वेंशन याद रखना, जो ऊपर की तरफ है पॉजिटिव, जो नीचे की तरफ है नेगेटिव, जो आगे की तरफ है पॉजिटिव, जो पीछे की तरफ है नेगेटिव। तो जब आपने बॉल को ऊपर फेंका था तो वेलोसिटी कहाँ थी? ऊपर की तरफ, तो यू तो कितना आ जाएगा? प्लस ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। और जब बॉल लौट के वापस आ गई तो ध्यान से देखो उसकी वेलोसिटी क्या है नीचे की तरफ, तो ये कितना आ जाएगा? Minus twenty metre पर सेकेंड। किसी को अब इसमें कोई भी डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है तो इसमें पूछ सकते हो कि सर इसके आंसर ही दोनों कैसे आए हमें समझ में नहीं आया, पूछो क्योंकि यही सब आगे आने वाला है। अब कोई डाउट है तो पूछो, अपन बहुत स्लो लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, पूछो कोई डाउट है तो। ओके, कोई डाउट नहीं है किसी को?
नहीं सर।
ओके, कोई डाउट नहीं है। तो अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे, और आज का अपना जो टॉपिक है अब मैं उस पर आ रहा हूँ, एक्सेलरेशन। सबसे पहले देखो, अगर तुमने लिखा है तो भी लिख लेना। एक्सेलरेशन का मतलब होता है rate of change of velocity. Acceleration का मतलब होता है rate of change of velocity, है ना। याद रखना कि एक्सेलरेशन एक वेक्टर क्वांटिटी है। कौन सी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। और एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है final velocity,
V minus U upon
अरे मैं बोल रहा हूं ना बेटा, final velocity minus initial velocity upon time taken. तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है, देखो ध्यान से सुनो, फाइनल वेलोसिटी का कंसेप्ट भी मैंने तुम्हें अभी बताया आज, बताया कि नहीं बताया? बाद में क्या वेलोसिटी है। इनिशियल का कंसेप्ट भी मैंने तुम्हें आज बताया, शुरू में क्या वेलोसिटी है, और नीचे है टाइम टेकन, मतलब कितना समय लगा। एक क्वेश्चन कराऊंगा तुम्हें समझ में आ जाएगा इन सबका मतलब क्या है। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, ये अगर मैं खाली इनको डिनोट करूं तो एक्सेलरेशन को डिनोट करते हैं ए से, फाइनल वेलोसिटी को वी से माइनस इनिशियल वेलोसिटी को यू से, और टाइम को डिनोट करते हैं टी से। तो ये फॉर्मूला तुम्हें याद रखना है। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या है? ये वाला। कौन सी क्वांटिटी है? वेक्टर है। इसकी डेफिनेशन क्या होती है? Acceleration is equal to rate of change of velocity. और एक्सेलरेशन की जो यूनिट होती है, एसआई यूनिट, वो क्या होती है? वो होती है मीटर अपॉन सेकंड स्क्वायर। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो इस स्लाइड को, फिर अपन आगे बढ़ते। एक न्यूमेरिकल मैं करूंगा, फिर अगला तुम्हें करना है, ठीक है। एक बार लिख लो इसको अपनी कॉपी में।
लिख लो, और कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, आराम से लिख लो। और मैं क्या बोल रहा हूँ, तुम कुछ मिस भी कर जाओ कोई दिक्कत नहीं है, ये, ये पावर पॉइंट है, मैं इसको पीडीएफ बना के तुम्हें भेज दूँगा। ओके, लिख लिया सबने? Rate of change of velocity vector quantity है, फॉर्मूला होता है final velocity minus initial velocity upon time taken. ऐसा यूनिट क्या है? मीटर अपॉन सेकंड स्क्वायर, और फॉर्मूला होता है a equal to v minus u upon t. Okay, अब मैं आ रहा हूं क्वेश्चन पे यार, देखो है ना, तो क्वेश्चन है ये, देखो अपनी कॉपी में question. A particle, a particle starts with, start मतलब शुरुआत में, a particle starts with 20 metre per second in east direction. तो एक बंदा है वो चालू किससे करता है? 20 मीटर प्रति सेकंड से ईस्ट डायरेक्शन में। आफ्टर 10 सेकेंड्स, 10 सेकेंड के बाद, after 10 seconds velocity of particle is, velocity of particle is 30 metre per second in west direction. तो पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो कितनी होगी? 30 मीटर पर सेकेंड वेस्ट में। फाइंड यू वी ए, आपको बताना है यू कितना है, वी कितना है और ए कितना है। देखो अब इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, मैं तुम्हें सॉल्व करना सिखाता हूं। देखो तो क्वेश्चन पढ़ो, a particle starts with 20 metre per second in east direction. तो ये डायरेक्शन कौन सी होती है? ईस्ट होती है। तो शुरू में उसकी वेलोसिटी कितनी है? 20 मीटर पर सेकेंड। तो यू तो कितना आ जाएगा? प्लस ट्वेंटी हो गया। फिर क्या बोलता है देखो, आफ्टर 10 सेकेंड्स, मतलब कितना समय लगा अपने बाबूजी को? 10 सेकेंड लगे। Velocity of particle is 30 metre per second in west direction. तो अब वो किसमें जा रहा है? वेस्ट में जा रहा है। किससे? 30 मीटर पर सेकेंड से। तो मतलब शुरू में जो वेलोसिटी होती है ये, और बाद में जो वेलोसिटी उसको लिखते हैं अपन वी, तो वी कितना हो जाएगा? Minus thirty metre per second. क्योंकि शुरू में वेलोसिटी इधर है तो पॉजिटिव लिया, बाद में वेलोसिटी पीछे है तो नेगेटिव लिया, तो आ गया यू और वी। और एक्सेलरेशन क्या होता है? V minus u upon T. तो वी की जगह वी की वैल्यू पुट करो, तो वी की वैल्यू कितनी है? माइनस थर्टी है। ध्यान से देखो वी कितना है? Minus thirty.
फिर लगाओ माइनस, और यू कितना है? 20। आपको बस क्या करना है, वी और यू की वैल्यू पुट करनी है फॉर्मूले में, और टाइम कितना लगा? 10। तो चेक करो, माइनस थर्टी माइनस ट्वेंटी कितना होता है? Minus fifty upon ten. Zero से जीरो गया तो आपका आंसर कितना आया? Minus five metre per second square. ये आपका आंसर है। अब कोई डाउट है इसमें तो आप मुझसे पूछ सकते हो यार, कोई भी डाउट है तो तुम बेझिझक बोलो यार। डाउट है तो तुम्हें बोलना पड़ेगा। तो आपको डाउट कहाँ से बोलना पड़ेगा? आपके मुंह से डाउट बोलना पड़ेगा, तभी मुझे समझ में आएगा कि सर ये दिक्कत आ रही है। क्योंकि अगला क्वेश्चन तुम्हें ही करना है, मैं पहले ही बोल रहा हूँ। तो डाउट है तो पूछ लो। ओके, कोई डाउट नहीं है तो चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हें सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन है ये, a particle, a particle throws a ball in upward direction with 50 meter per second. The ball, the ball returns back with, the ball returns back with 40 meter per second in 2 seconds. कितने टाइम में? 2 सेकंड में। तो क्वेश्चन है find U V T. Try करो क्या आएगा इसका आंसर, सोचो क्या होगा इसका answer. A particle throws a ball in upward direction, एक बंदा बॉल ऊपर फेंक रहा है 50 मीटर प्रति सेकंड से, तो मतलब ये शुरुआत वाली वेलोसिटी हो गई। The ball returns back with 40 metre per second, तो बॉल गई ऊपर गई वापस आ गई, कितने सेकंड में? 2 सेकंड में आ गई। आपको बताना है यू कितना है, वी कितना है और टी कितना है। ट्राई करो क्या आएगा इसका आंसर।
करेक्ट है दिव्यराज। बाकी सबका आंसर क्या आ रहा है बताओ फिर। भाई तुम्हारा आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि वहाँ पे मोबाइल खोल के बैठे हो बस? A particle throws a ball in upward direction with 50 तो एक बंदा है, वो बॉल को ऊपर की तरफ़ फेंकता है। किससे? 50 मीटर पर सेकंड से। तो बॉल गई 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 गई, घूम के वापस आ गई। और बॉल आती किससे? 40 मीटर पर सेकंड से। तो मैंने तुम्हें क्या बोला? जो ऊपर की तरफ़ पॉजिटिव तो यू कितना आ जाएगा? Plus forty plus fifty sorry plus fifty और बॉल वापस घूम के ही मतलब बाद में क्या वेलोसिटी चालीस तो वी कितना आ जाएगा? माइनस फोर्टी तो ये हो जाएगा plus fifty metre per second minus forty metre per second. और टाइम कितना लगा? टाइम लगा आपको दो सेकेंड। तो एक्सलरेशन क्या होता है? V minus U upon T तो v कितना है? माइनस फोर्टी यू कितना है? फिफ्टी और टाइम कितना लगा? दो। तो ये नाइन्टी अपॉन टू ये आ जाएगा minus forty five metre per second square. ये इसका आंसर आया समझ में कि नहीं समझ में आया? उन्नति, हिरल, वैदिका, तुम्हें समझ में आ रहा है?
एक्सेलरेशन भी निकालना है।
सर आ गया।
क्या पूछ रहे हो?
सर आ गया।
सर
हाँ अरे हाँ सॉरी ए भी निकालना है। वो टी नहीं है, वो ए पूछा था मैंने, गलती हो गई। ठीक है? अच्छा ये अपना हो गया तो अपन नेक्स्ट कैटेगरी के क्वेश्चन पे जाते हैं। किसी को इसमें कोई डाउट है तो पूछो यार। ओके कोई डाउट नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन में जाऊँ मैं? लिख लिया तुम लोगों ने सबने ये? ओके तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे जा रहे हैं। तो क्वेश्चन ये है कि सपोज़ करो कि ये कोई गाड़ी है। मान लो कि ये गाड़ी है, ठीक है? और मान लो कि ये गाड़ी है, ये इधर की तरफ़ जा रही है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से, ठीक है? किससे जा रही है? ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से। तो क्वेश्चन ये है if the car is travelling at 20 meter per second and driver applies brake to stop car in one minute, find acceleration.
ट्राई करो क्या आएगा इसका आंसर। तो क्वेश्चन ये है कि ये कार है जो उधर की तरफ़ जा रही है किससे? 20 मीटर पर सेकंड से। ठीक है, अभी 20 से जा रही है। और ड्राइवर ने ब्रेक लगाया और कार रुक गई कितने टाइम में? एक मिनट में कार रुक गई। कार रुक गई। ध्यान से सुनना, पहले कार चल रही थी, बाद में कार रुक गई। तो तुम खुद सोचना, कार रुक गई मतलब उसकी बाद में क्या वेलोसिटी होगी। दिमाग में जोड़ लगाना एक बार। फिर क्वेश्चन है आपको बताना है कि इसका एक्सेलरेशन कितना है। तो आपको क्या निकालना है? ए कितना है। ठीक है, ट्राई कर सकते हो। और याद रखना, तुम्हें फिजिक्स में अगर कभी भी टाइम किसी में भी दे रखे हो, आपको उसको सेकंड में कन्वर्ट करना है। सेकंड में है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मिनट में तो भी कन्वर्ट करना है, आवर में है तो भी कन्वर्ट करना है, डेज में है तो भी कन्वर्ट करना है, मंथ में तो भी कन्वर्ट करना है। ट्राई करो, क्या आएगा इसका answer. Car is travelling at twenty, तो शुरू में उसकी वेलोसिटी कितनी है? प्लस ट्वेंटी। तो ये कार कहाँ जा रही है? उधर की तरफ। ड्राइवर अप्लाई ब्रेक, ड्राइवर ने ब्रेक लगाया, कार एक मिनट में रुक गई। तो रुक गई मतलब फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? जीरो। टाइम कितना लगा? एक मिनट। एक मिनट मतलब कितना होता है? साठ सेकंड। सही होता है ना? कितने सेकंड होते हैं एक मिनट में? साठ ही होते हैं। तो आपका एक्सेलरेशन कितना आएगा चेक कर लो। तो एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा? V minus U upon T. तो v मतलब फाइनल, ये मतलब ट्वेंटी, टाइम कितना लगा? साठ। तो इसको कट करो इससे, तो ये आ जाएगा minus one by three metre per second square. तो ये आपका आंसर है। आया तुम्हें समझ में? कोई डाउट है तो पूछो, कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो यार। तुम्हें समझ में आया क्वेश्चन मैंने कैसे किया कि नहीं समझ में आया?
आ गया सर।
ओके, तो अब तुम ध्यान से सुनो, एक क्वेश्चन अब तुम्हें सॉल्व करना है तुम सबको। देखो अब एक चीज, चलो क्वेश्चन से पहले एक चीज याद रखना कि अगर मान लो आपकी कोई गाड़ी है और मान लो कि आपकी वेलोसिटी जो है इंक्रीज हो रही है, मान लो आपकी वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, तो वेलोसिटी अगर इंक्रीज होती है तो जो एक्सेलरेशन होता है ना वो आपको लेना है पॉजिटिव। तो पॉजिटिव एक्सेलरेशन का मतलब है वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है। और मान लो कि आपकी वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है क्या हो रही है? घट रही है मान लो वेलोसिटी, तो आपको जो एक्सेलरेशन है ना वो आपको नेगेटिव लेना है। तो वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव लेना है, और वेलोसिटी अगर डिक्रीज हो रही है तो आपको एक्सेलरेशन क्या लेना है? नेगेटिव लेना है। और नेगेटिव एक्सेलरेशन को हम रिटार्डेशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिटार्डेशन। तो एक बार तुम ये चार्ट बना लो, फिर मैं तुम्हें इसकी डेफिनेशन लिखवा देता हूँ। ठीक है, तो देखो, और तीसरा इसमें लिखना, अगर मान लो आपकी वेलोसिटी कांस्टेंट है तो वेलोसिटी अगर इंक्रीज हो रही है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव, वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है तो एक्सेलरेशन नेगेटिव। अगर मान लो वेलोसिटी कांस्टेंट है तो याद रखना एक्सेलरेशन कितना होगा? जीरो होगा। तो कोई तुम्हें पूछे कि write one condition when acceleration is zero, तो आपको क्या लिखना है? When velocity is constant acceleration is equal to zero. तो when velocity is constant, मतलब मान लो कि आपकी वेलोसिटी चेंज नहीं कर रही है, when velocity is constant acceleration is zero. ठीक है, लिख लो अपनी कॉपी में। और रिटार्डेशन में लिख देना negative acceleration is also called as retardation. Negative acceleration is also called as retardation. तो अगर किसी बॉडी की वेलोसिटी कांस्टेंट है मतलब उसका एक्सेलरेशन क्या है? जीरो। है समझ में? लिख लो अपनी कॉपी में। तो वेलोसिटी इंक्रीज है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव, डिक्रीज है तो एक्सेलरेशन नेगेटिव, वेलोसिटी कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन जीरो। ठीक है, जैसे मान लो कि तुम्हारे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ जाए, क्वेश्चन मान लो ये आ जाए कि Ramu is travelling with constant velocity of, Ramu is travelling with constant velocity of 40 meter per second, find his acceleration. तो एक बंदा है अपना रामू करके कोई, तो कोई रामू है और उसकी वेलोसिटी 40 है, मतलब ना बढ़ रही ना घट रही है, तो आपको बताना है कि उसका एक्सेलरेशन कितना होगा। कितना होगा बताओ। मान लो ये रामू है, ठीक है, मान लो ये रामू है और ये मान लो कहीं जा रहा है और मान लो इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है, कितनी है? 40 मीटर पर सेकंड। तो आप मुझे बताओ इसका एक्सेलरेशन क्या होगा?
ज़ीरो।
करेक्ट, जीरो होगा। याद रखना, ये नहीं कि आज तो पता है तो एग्जाम में भूल गए। कांस्टेंट वेलोसिटी, तो अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो मतलब उसका एक्सेलरेशन क्या है? जीरो। आया समझ में? कोई डाउट है तो पूछो।
सर कांस्टेंट अगर 40 मीटर पर सेकंड हुआ तो भी ऐसे ही जीरो ही होगा एक्सेलरेशन।
कांस्टेंट का मतलब है कि वेलोसिटी ना बढ़ रही है ना घट रही है, वेलोसिटी पहले जितनी है बाद में भी उतनी रहनी चाहिए। ठीक है, जैसे मान लो ये क्वेश्चन, ये तुमने लिख लिया वाला क्वेश्चन रामू वाला। जैसे मान लो कि मैं तुम्हें ये क्वेश्चन पूछूं कि ये एक बंदा है, मान लो ये उधर जा रहा है 40 मीटर पर सेकंड से, और थोड़ी थोड़ी देर के बाद, कुछ देर के बाद मैंने देखा तो ये जो बंदा है ये इधर जा रहा है 40 मीटर पर सेकंड से, तो आपको बताना है कि क्या इसका एक्सेलरेशन जीरो होगा कि नहीं होगा। Will a equal to zero? सोचो। तो मान लो ये एक बंदा है, ये 40 से उधर जा रहा है, मैंने थोड़ी देर के बाद देखा तो ये 40 से पीछे जा रहा है, तो क्या आपको बताना है कि इसका एक्सेलरेशन जीरो होगा कि नहीं होगा?
No sir.
देखो एक्सेलरेशन जीरो कब होता है? जब वेलोसिटी कांस्टेंट होती है। तो देखो शुरू में उसकी वेलोसिटी कितनी है? प्लस फोर्टी है, बाद में उसकी वेलोसिटी कितनी है? माइनस फोर्टी है, है कि नहीं? पहले प्लस फोर्टी बाद में माइनस फोर्टी, तो क्या वेलोसिटी कांस्टेंट है? नहीं, पहले प्लस फोर्टी है बाद में माइनस फोर्टी है, तो आपको साइन भी देखना है। तो यहाँ पे will a be equal to zero? No, यहाँ पे ए जीरो नहीं होगा, क्योंकि आपको वेलोसिटी तो वेक्टर है, आपको वैल्यू भी देखनी पड़ती है और आपको डायरेक्शन भी देखना पड़ता है। मैं मानता हूं कि दोनों केस में वैल्यू सेम है, लेकिन डायरेक्शन तो अलग है, पहले इधर था बाद में इधर हो गया। तो will a equal to zero? No, a will not be equal to zero. आया समझ में कि नहीं समझ में आया क्वेश्चन?
Yes sir आया।
तो नीचे कोई टाइम ही नहीं हुआ तो?
कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने पूछा क्या एक्सेलरेशन जीरो है कि नहीं, तो उसके लिए खाली देखो चेक करना है कि यू और वी सेम है कि नहीं। अगर मान ले यू और वी दोनों सेम हो जाते तो, तो जीरो ही हो जाता, पर सेम नहीं है तो जीरो नहीं होगा। ठीक है, कोई डाउट है किसी को तो पूछ लो इसमें, तो कोई डाउट नहीं है तो अब मैं एक ग्राफ बना रहा हूँ, तो मैं बस वो ग्राफ लास्ट लिखना है, फिर अपन क्लास खत्म करेंगे। तो देखो मान लो कि वाई एक्सिस पे वेलोसिटी है और एक्स एक्सिस पे टाइम है, और मान लो तुम्हें ग्राफ ऐसा दे रखा है। ध्यान से देखो, टाइम के साथ साथ वेलोसिटी बढ़ रही है। देखो जैसे जैसे तुम आगे जा रहे हो आपकी वेलोसिटी देखो बढ़ती जा रही है, तो इस केस में आपका एक्सेलरेशन क्या होगा? पॉजिटिव होगा। उसी तरीके से दूसरे ग्राफ को देखो, मान लो इस ग्राफ में मैं क्या करता हूं, मान लो ये वेलोसिटी है, ये टाइम है, और मान लो आपका ग्राफ ऐसा है। तो ध्यान से देखो, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है देखो आपकी वेलोसिटी घटती जा रही है। यहां वेलोसिटी बढ़ रही थी तो यहां पे आपका एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? नेगेटिव हो जाएगा। और मान लो कि तीसरा ग्राफ आपका ऐसा है, मान लो कि वाई एक्सिस पे वेलोसिटी है, एक्स एक्सिस पे टाइम है, और मान लो आपका ग्राफ ऐसा है इस तरीके से। ध्यान से देखो, ना तो आपकी वेलोसिटी बढ़ रही है ना घट रही है, मतलब आपका एक्सेलरेशन क्या है? जीरो है। तो अगर आपकी वेलोसिटी बढ़ती है, ऊपर की तरफ जा रही है देखो तो पॉजिटिव, बेचारी घट रही है तो नेगेटिव, अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है, ना बढ़ रही ना घट रही है, तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? जीरो। ये तीनों ग्राफ तुम्हें याद रखना है। अब कोई टॉपिक में डाउट है तो पूछो, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में अपन दूसरी इक्वेशन पढ़ेंगे मोशन की। आज पहली इक्वेशन में पढ़ा दी।
सर
हाँ पूछो, कुछ डाउट है तो पूछो।
ग्राफ सर इस ग्राफ के बेसिस पे क्या वो क्वेश्चन आ सकते हैं?
नहीं नहीं नहीं, मैं जो आएंगे तो मैं लाइन वाइज पढ़ाता जाऊंगा। अभी बस तुम्हें खाली ग्राफ को स्टडी करना सीखना है कि ग्राफ में कब एक्सेलरेशन पॉजिटिव होता है, कब एक्सेलरेशन नेगेटिव होता है। जैसे मैं एक क्वेश्चन तुम्हें प्रैक्टिस के लिए देता हूँ, आप पूछो।
सर सर वो नेगेटिव वाला ग्राफ समझ नहीं आया।
चलो वापस कर लेते हैं, क्या जा रहा है देखो। जैसे मान ले कि मैं तेरे को बोलूँ कि इधर की तरफ वेलोसिटी, इधर की तरफ टाइम है, और मान ले ग्राफ ऐसा है, तो इसका मतलब क्या है? देखिए इसका मतलब वेलोसिटी घट रही है धीरे धीरे, है ना। तो वेलोसिटी जब घटती है तो एक्सेलरेशन क्या होता है? नेगेटिव। अगर यही मान ले तेरा ग्राफ ऐसे आ जाता, मान ले वेलोसिटी है टाइम है, ग्राफ ऐसा है, तो देख टाइम के साथ साथ वेलोसिटी बढ़ती जा रही है, तो इस केस में एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। और तीसरा केस में मान ले वो ये ले लो कि वेलोसिटी और टाइम है, मान लो आपका ग्राफ ऐसा है, तो देख ना तो वेलोसिटी बढ़ रही है ना घट रही है, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा।
Yes sir.
ठीक है, और कोई डाउट है तो पूछो। ओके चलो बाय बाय। तो अपनी क्लास है,
आपके ये ये इसका पीडीएफ भेजोगे ना?
हाँ ट्यूसडे को है, थर्सडे को है और सैटरडे को है। तो बेसिकली मेरी अगली क्लास परसों है सैटरडे को, ठीक है। चलो बाय बाय। ये तो मैं भेज रहा हूँ, मैं मैं आज की क्लास की रिकॉर्डिंग।
सर आपके चैनल
ओके।
टिकल।